So hello students and welcome to our channel EduEntainment. So students आज हम करने जा रहे हैं Square root फाइंड करने जा रहे हैं किसी भी नंबर का by using least long division method. LDM से हम uh, किसी भी नंबर का Square root कैसे फाइंड करना है वो हम आज जानेंगे। और एलडीएम को इजी बनाने के लिए, long division method को इजी बनाने के लिए मैं उसको चार स्टेप में डिवाइड कर लेंगे, जिससे आप आसानी से ये समझ सकें। तो ये शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आप ये मेथड ना इस्तेमाल करके आप कोई आसान तरीका जानना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं क्विकली कैसे किसी भी नंबर का, वो नॉन परफेक्ट ही क्यों ना हो, कैसे मैं उसका Square root फाइंड कर लूँ, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप आई बटन पर क्लिक करके वो मैंने इसके पहले ही वीडियो बनाया हो, आप वो वीडियो ज़रूर देखें। और स्टूडेंट्स और एक चीज़ बोलना चाहूँगा शुरू करने से पहले, अगर आपको ये वीडियो पूरा वीडियो ज़रूर देखें और आपको ये वीडियो अच्छा लगे ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल eduentainment को सब्सक्राइब कीजिए। So let's start. So students हमारा नंबर है 30976 का, इसका हमको Square root फाइंड करना है। पहला step, make pairs from unit place. ये यूनिट प्लेस है, यहाँ से हमको पेयर्स बनाना है, ठीक है। ये हमारा पहला स्टेप, ये हमने पेयर्स, दो पेयर्स बन गया, ये हमारा नहीं हुआ, ठीक है, तो उसको ऐसे ही छोड़ देना, ठीक है। अब दूसरा step, divide with perfect square. शुरुआत कैसे करनी है कि अभी ये हमारा ये पेयर्स बन गए और हमारा थ्री नंबर बच गया। अब थ्री थ्री नंबर से छोटा वाला परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है वो हमको देखना है। तो वन इंटू वन वन होता है और टू इंटू टू फोर होता है, तो फोर तो थ्री से बड़ा हो गया, मतलब वन इंटू वन होगा हमारा। तो यहाँ पे वन लिखना है, फिर ऊपर वन लिखना है, ठीक है, वन वन ज़ा वन, और ये माइनस करके यहाँ पे टू, और ये पूरा का पूरा पैर नीचे हमको उतार लेना है, तो ये जीरो नाइन हमारा नीचे आ गया। थर्ड स्टेप क्या है कि ऐड एंड मल्टीप्लाई। देखो वन इंटू वन मल्टीप्लाई तो हमको यहाँ पे कर लिया, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन मल्टीप्लाई का मीनिंग क्वेश्चन पे लिख लेना है वही नंबर, और वही नंबर को ऐड कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे वो प्लस वन भी आ जाएगा, तो मल्टीप्लाई एंड ऐड ये मैं बोलना चाहूँगा इससे। तो यहाँ पे हम टू लिख लेंगे, एक थोड़ा स्पेस बचा के यहाँ पे हम एक बॉक्स बनाएंगे, ठीक है। अब हमारा नंबर क्या है टू जीरो नाइन। अब हमको क्या करना है कि टू और ये हमारा बॉक्स, ये बॉक्स में ऐसा नंबर लाना है जिससे हमारा वो जो नंबर है वो टू जीरो नाइन के करीब आ जाए। मतलब क्या करना है, अगर मैं यहाँ पे वन लिखूँ लिखूँ तो इंटू वन होगा, ठीक है, तो वन इंटू वन ये हमारा ट्वेंटी वन हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे टू लिखूँ तो यहाँ पे भी टू ही आएगा, और टू टू ज़ा फोर और टू फोर ज़ा टू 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 ज़ा फोर और फोर्टी फोर हमारा आ जाएगा, ठीक है। पर हमको तो चाहिए टू ज़ीरो नाइन, तो बड़ा नंबर ट्राई करते हैं, फाइव ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। तो अगर ये बॉक्स में हम फाइव लिखेंगे तो यहाँ पे भी हमारा फाइव आएगा, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव टू ज़ा ten, eleven twelve, one twenty five, अभी बहुत छोटा है, तो सेवन ट्राई करके देख लेते हैं, यहाँ पे मिटा लेते हैं और सेवन लिख लेते हैं, सेवन सेवन, ठीक है। सेवन सेवन ज़ा हमारा होगा फोर्टी नाइन और सेवन टू ज़ा फोर्टीन और हमारा है प्लस फोर मतलब एटीन आ जाएगा। वन एटी नाइन मतलब हमारा काम हो गया है। एट से करेंगे ट्वेंटी एट एंड ट्वेंटी एट तो बारह नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन ही लिखते हैं, बस मैं इसमें आ, मतलब इसमें हमको ट्रायल एंड एरर का मेथड हमको इस्तेमाल करना है, ठीक है। इसलिए ये बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने बोला कि अगर आप शॉर्ट में देखना चाहेंगे तो हम आई बटन पर क्लिक, क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अभी हमारा 189 होगा, ठीक है, माइनस होगा, ये नाइन माइनस नाइन ज़ीरो, ये टेन माइनस एट टू, ठीक है। और मैं, मैंने बोला था third step add and multiply, तो यहाँ पे अगर सेवन, यहाँ पे सेवन प्लस सेवन, तो ऐड भी करना है और हम उसी नंबर से हमको मल्टीप्लाई, मतलब क्वेश्चन में भी वही नंबर लिख लेना है, ठीक है। तो सेवन प्लस सेवन हमारा जाएगा फोर्टीन आ जाएगा और हमारा थर्टी फोर आ जाएगा। यहाँ पे एक और बॉक्स बना लेंगे हम, और ये पूरा का पैरा पैर नीचे सेवेंटी सिक्स। अब हम यहाँ पे थ्री फोर, ये हमारा यहाँ पे एक नंबर आएगा, ठीक है। अब फाइव ट्राई करके देख लेते हैं, फाइव, सो अगर यहाँ भी फाइव है तो यहाँ भी फाइव ही आएगा, ठीक है, वो ध्यान रखना है। फाइव फाइव ज़ा हमारा होगा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, और फाइव थ्री ज़ा हमारा होगा फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन। और बहुत छोटा नंबर हो रहा है, सिक्स से भी ट्राई करके देख लेते हैं। तो सिक्स, यहाँ पे भी हम सिक्स लिख देते हैं, तो हमारा हो जाएगा सिक्स सिक्स ज़ा हमारा थर्टी सिक्स आ जाएगा, सिक्स फोर ज़ा हमारा twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven आ जाएगा, और सिक्स थ्री ज़ा हमारा एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी। ओहो, तो हमारा तो वही नंबर मिल गया, हमारा काम हो गया, ठीक है, सेम ही नंबर आ गया। तो सिक्स फिर मल्टीप्लाई, मतलब क्वेश्चन में लिखना और ऐड कर लेना है, ठीक है। तो हमारा two zero seven six minus करेंगे जीरो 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 जीरो, मतलब अब ख़त्म हो गया। तो हमारा root of three zero nine seven six is one seventy six, मतलब वन सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो हमको three zero nine seven six मिल जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक बदलाव करना चाह रहा हूँ कि जिससे आपको एक पॉइंट वाला कैसे फाइंड करना, मतलब एक मिनट हम चेंजेस कर लेता हूँ पहले। तो सेवन सिक्स के बदले अब मैं यहाँ पे एट जीरो लिख लेता हूँ, मतलब फोर बता रही है मतलब, तो यहाँ पे भी एट जीरो आ जाएगा, बाकी तो सब सिमिलर ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ बदलाव आ जाएगा, और ये भी सिक्स, क्योंकि ये टू जीरो सेवन सिक्स ही है, तो क्योंकि हम यहाँ पे सेवन टू सेवन करेंगे बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फोर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि eighty minus seventy six four होता है। अब कैसे सॉल्व करना है, अब मुझे यहाँ पे वन सेवेंटी सिक्स अप्रोक्सीमेट आंसर होगा इसका, और मुझे बहुत परफेक्ट आंसर चाहिए। तो स्टेप क्या है कि यहाँ पे पॉइंट लगाना है, यहाँ पे पॉइंट लगाना है और दो जीरो लिखना है, ये ध्यान में रखना है, एक जीरो लिखे नहीं काम चलेगा, आपको पैर में ही है, जो भी नंबर आएगा वो पैर में ही आएगा, ठीक है। पहला वाला भले अकेला हो, पर बाद में जो भी नंबर हमारा कैरी फॉरवर्ड होगा वो पैर में ही होगा। तो अब क्या होगा, मैंने यहाँ पे पॉइंट लगाया, यहाँ पे पॉइंट लगाया, दो जीरो लिख लिया, अब ये नीचे आ जाएंगे तो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पे प्लस करके लेते हैं तो आगे बढ़ते हैं, हमारा सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व होगा, फाइव थ्री फिफ्टी टू यहाँ पे बॉक्स बनेगा, ठीक है। अब थ्री फिफ्टी टू और ये हमारा फोर डिजिट नंबर है और ये तो हमारा थ्री डिजिट, थ्री डिजिट नंबर ही है, मतलब एक और जीरो लगाना पड़ेगा, यहाँ पे जीरो लगा तो यहाँ पे भी जीरो लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब ये देखो थ्री फाइव टू वन प्लस वन वन क्यों थ्री फाइव टू वन, क्योंकि अगर टू ले लेंगे तो बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा, सेवन थाउजेंड में चला जाएगा, ठीक है। अब ये माइनस कर लेते तो ये थ्री, ये ten nine ten nine ten, ये हमारा टेन माइनस वन नाइन होगा, नाइन माइनस टू सेवन होगा और नाइन माइनस फाइव फोर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस कर लेते हैं, मतलब थ्री फाइव टू टू, यहाँ पे आप अटक सकते हैं पर और आगे दे, जाके देख लेते हैं, तो आपको ये कॉन्सेप्ट में जो दिखाना चाहो वो क्लियर हो जाएगा, पॉइंट के बाद कैसे करना है सॉल्व। अब यहाँ पे थ्री फाइव टू टू और बॉक्स, मतलब ये फाइव डिजिट नंबर है और तो थ्री डिजिट नंबर ही है, तो हम जब यहाँ पे जीरो नहीं लगाएंगे फिर से ये दो पैर आएंगे जीरो के। पहली बार में हमको दो पैर लाना है, फिर बाद में ज़रूरत पड़ी तो हमने यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा जीरो लगाया क्योंकि फोर हंड्रेड ही था, तो भले हमने एक और पहले सबसे पहले अगर हमारी कमी है फाइव डिजिट नंबर है और थ्री डिजिट नंबर है, तो अगर हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो दो जीरो के पैर ही करेंगे, मतलब यहाँ पे जीरो जीरो, फिर अगर हमको चाहिए तो और पैर आएगा तो जीरो जीरो आएगा, फिर और चाहिए होगा तो और जीरो जीरो आएगा, ऐसे हमका हमारा काम होगा। तो स्टूडेंट्स ये फोर सेवन नाइन डबल जीरो है, थ्री फाइव डबल टू, अब यहाँ पे भी वन ही आएगा, प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पे भी वन आएगा और ये हमारा जाएगा three five double two one. अगर आप आगे जाना चाहते हो तो जा सकते हैं, मतलब इसका अप्रोक्सीमेट आंसर, मतलब परफेक्ट ही कह सकते हैं। क्या होगा कि three zero nine eight zero का Square root होगा हमारा one seven six point double one zero one one और ये चलता रहेगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ गया one seven six point zero double one, three digit तक ही हम लेते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल करते हैं जिससे आपको ये क्लियर मेथड क्लियर हो जाए, ठीक है। हमारा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स के रूट फाइंड करना है फिफ्टीन पॉइंट टू वन, ये हमको नंबर, इसका हमको रूट फाइंड करना है, ठीक है। पहला step pair from unit place, यहाँ पे पेयर बनाया क्योंकि ये यूनिट के बाद भी है तो यहाँ पे भी पेयर बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले पेयर बनाया, यहाँ पे पहले और बाद में पेयर बना दिया, ठीक है। ये हमका हमारा पहला काम हो गया, ठीक है। दूसरा step divide with perfect square. अब 15 से छोटा कौन सा परफेक्ट स्क्वायर देख, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन तो फिफ्टीन से बड़ा हो जाएगा, मतलब थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो थ्री मल्टीप्लाई थ्री और हमारा क्वेश्चन में थ्री और एड भी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे माइनस नाइन। अब फिफ्टीन माइनस नाइन क्या होगा हमारा, सिक्स होगा, ठीक है। अब ये पेयर है पूरा नीचे उतर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पॉइंट नहीं आएगा, पर यहाँ पे पॉइंट है तो यहाँ पे पॉइंट आएगा। जैसे पहले क्वेश्चन में क्या था, हमने यहाँ पॉइंट लगाया था तो हमारे यहाँ भी पॉइंट आया था, यहाँ पहले से ही पॉइंट मौजूद है तो हमको यहाँ पे पॉइंट लगाना पड़ेगा, ठीक है। और ये पूरा का पूरा पैर नीचे उतर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बॉक्स बनेगा हमारा। अब हम क्या करते हैं कि सिक्स है बॉक्स है और सिक्स ट्वेंटी वन है, ठीक है। तो एक नंबर फाइंड करने की कोशिश करते हैं जिससे छोटा होगा। अब सिक्सटीन तो आ, मतलब यहाँ पे बड़ा, सबसे बड़ा, क्योंकि सिक्स ट्वेंटी वन है, बहुत बड़ा नंबर है, तो हम बॉक्स बनाएंगे तो नाइन ही लिख लेते हैं सीधा। नाइन होगा तो यहाँ से भी नाइन नाइन ज़ा एटी वन होगा और नाइन सिक्स ज़ा हमारा फिफ्टी फोर होगा और fifty four plus eight sixty two, तो पूरा नंबर ही आएगा, मतलब सिक्सटी नाइन और प्लस नाइन, यहाँ पे भी nine, six twenty one, zero zero zero, तो हमारा आंसर ही आ गया, ठीक है। तो under root of fifteen point two one क्या होगा आंसर हमारा, थ्री पॉइंट नाइन होगा, ठीक है। तो देख सकते हैं कि बहुत इजी मेथड है, पर इसके आपको और सम्स में आपको बोलूँगा कि आप प्रैक्टिस कीजिए अपने आप से, कोई भी ऐसे ही सम लिख लीजिए, क्वेश्चन लिख लीजिए और सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। अब ऐसे दो तीन सम सॉल्व करेंगे और ये मेथड सारी ध्यान रखेंगे, step by step आप जाएंगे तो आप कभी भी इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे, कभी भी इसमें गलत आप एरर नहीं करेंगे, पर प्रैक्टिस करनी होगी। तो स्टूडेंट्स आखिर में ये बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल eduentainment को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you.